जय माता दी, जय Shri Ram, welcome to my channel. कुछ ऐसे खास काल होते हैं, विशेष दिन होते हैं, विशेष मुहूर्त होते हैं, जिन पर किए गए उपाय, पूजा पाठ सौभाग्य को प्रदान करते हैं, प्रभु की कृपा बरसती है। ऐसे ही एक विशेष समय होते हैं हनुमान जी के मंगलवार, शनिवार, हनुमान जयंती। तो कोई भी आपका मनोकामना है, किसी भी प्रकार की, पढ़ाई से लेकर कर्ज से लेकर या रोग, बीमारी, व्यवसाय, उन्नति, सफलता या नशा मुक्ति, आपके घर में कोई परेशान करता है, कलह रहती है, किसी भी प्रकार का कोई भी आपके मन में आपकी परेशानी है, आप किसी से कह नहीं पाते हैं, तो ऐसे विशेष समय होते हैं जिन पर किए गए पूजा पाठ, मंत्र जाप से ईश्वर की कृपा बरसती है। आज आप जानेंगे हनुमान जी की पूजा विधि। हनुमान जी की पूजा की मैं बहुत सारी वीडियो अपने चैनल पर दे चुकी हूँ। संपुट कैसे लगाना चाहिए, हनुमान चालीसा कैसे पढ़ना चाहिए, बजरंग बाण के क्या फ़ायदे होते हैं, सुंदर कांड में संपुट कैसे लगाते हैं, हनुमान जी की पूजा विधि, बहुत सारी वीडियो मैंने बताई है। लेकिन आज मैं आपको बता रही हूँ कि आप हनुमान जी की पूजा अपने घर पर करके किस तरह से इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। आज आप जानेंगे हनुमान जी की पूजा विधि के बारे में, साथ ही कुछ विशेष पाठ जो आपको करने चाहिए और उपाय हनुमान जो भक्त हैं उनको मनवांछित फल की प्राप्ति होगी। तो आपको अलग से चौकी लगाने की ज़रूरत नहीं है, मंदिर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आप ये पूजा घर पर भी कर सकते हैं, घर के मंदिर में कर सकते हैं, जो भी आपने पूजा का स्थान बना रखा है। इस पूजा के लिए आपको कोई विशेष मुहूर्त की ज़रूरत भी नहीं होती है, क्योंकि हनुमान जी की पूजा करने के लिए एक खास मुहूर्त या शुभ मुहूर्त की ज़रूरत नहीं होती है। हनुमान जी की पूजा आप कभी भी कर सकते हैं, किसी भी समय हनुमान जी को याद कर सकते हैं। वो चिरंजीवी हैं और वो अपने भक्तों के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। वो हनुमान जी के ध्यान में रहते हैं, जब भी आप पुकारेंगे वो आ जाते हैं। तो हनुमान जी की पूजा करने के लिए आपको जो आपका घर का मंदिर है उसमें आप भगवान जी की को स्नान कराइए जल से। अगर आपकी पास कोई फ़ोटो तस्वीर है तो आप उनकी करें, मूर्ति है तो मूर्ति की पूजा करें। मूर्ति किसी प्रकार की है, किसी भी आप पीतल की, सोने चांदी की जो भी मूर्ति है आपके पास, जो भी तस्वीर है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी कि हनुमान जी की सौम्य मूर्ति होनी चाहिए, सौम्य तस्वीर होनी चाहिए। भगवान हनुमान जी श्री राम के अपने जो श्री राम भगवान हैं उनके ध्यान में बैठे हों, उनके चरणों में बैठे हों, या फिर अच्छी सौम्य मुद्रा में बैठे हों, जैसे आप हमारी तस्वीर देख रहे हैं, इस तरह की तस्वीर होनी चाहिए। उड़ते हुए उग्र रूप में, क्रोध रूप में नहीं होनी चाहिए।
इस तरह की आप भगवान जी की तस्वीर ले लें। मेरे पास पंचमुखी हनुमान जी भी हैं, तस्वीर भी है, तो मैं आपको दोनों ही दिखा रही हूँ कि किस तरह से आप भगवान की फ़ोटो साफ़ कर लीजिए। जो भी आपका मंदिर है उसको आप पहले साफ़ कर लीजिए। जब भी हम कोई विशेष पूजा करते हैं तो हमें मंदिर को साफ़ करना चाहिए, लाल कपड़ा बिछाना चाहिए। आप भी सुन साफ़ रहें, स्वच्छ कपड़े पहने, गंदे मैले कुचैले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। जो एक दिन पहनने पहले जो आपने पहने थे वही कपड़े पहन के पूजा नहीं करनी चाहिए। आप पूजा के लिए साफ़ सुथरे कपड़े बना लें कि जिनको पहनकर आपको पूजा करनी है। पूजा में काले वस्त्र, नीले वस्त्र ऐसे नहीं पहनने चाहिए। लाल, गुलाबी, पीले, हरे इस तरह के आप वस्त्र पहने। हनुमान जी की पूजा में आपको लाल वस्त्र पहनने चाहिए, लाल रंग का आसन लेना चाहिए। यानी मंदिर में भी आप कपड़ा बिछाएँ तो लाल बिछाएं और उसके बाद भगवान जी को आप सिंदूर चढ़ाएं, भगवान जी को आप फूल चढ़ाएं, भगवान जी को आप जनेऊ चढ़ाएं। जो भी आपके भगवान, आपने भगवान के लिए व्यवस्था की है, फल फूल मेवा जो भी आपने व्यवस्था की है वो भगवान को चढ़ाएं। भगवान को गुड़ और चने का भोग बहुत पसंद है, केले का फल भगवान जी को पसंद है। लड्डू अगर आप चूरमा के लड्डू बनाएं, मोतीचूर के लड्डू लाएं, बूंदी लाएं, तो ये भगवान जी को आप चढ़ाएं। हनुमान जी को जो भी आपने व्यवस्था बनाई है, आपकी कोई मनोकामना है तो आप पीपल के पत्तों पर लिख कर, राम राम लिख कर भगवान के श्री चरणों में चढ़ा दें, बाद में उनका विसर्जन कर दें। तो इस तरह से जो भगवान आप, मैं हम आपको बता रही हूँ ना हनुमान जी की पूजा, वो इस तरह से आप करें। आपको अगर कोई परेशानी है कोई भी, तो आप अपने मन में किसी की कह नहीं पाते हैं, तो एक नारियल को सात बार अपने ऊपर से उतार कर और उसको उस पर श्री राम लिखकर या कोई टीका लगाकर सिंदूर से, रोली से, और आप उसको हनुमान जी के चरणों में रखिए आएँ और अपने नाम लेकर अपनी परेशानी हनुमान जी को बताया है मन मन में। आप देखेंगे कि चमत्कार होगा और आपकी वो मनोकामना पूरी हो जाएगी। एक पान के पत्ते पर श्री राम लिखकर हनुमान जी के पर चढ़ा दें, आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। तो हनुमान जी की सौम्य फोटो ही आपको लेनी है। सात दीपक आप मंगलवार या शनिवार के दिन अगर सात दीपक आटे के बनाने, हनुमान जी को आटे के दीपक इसकी ही पूजा की जाती है, तो आटे के दीपक लें और उनको चौमुखी दीपक यानी चार बत्ती वाला दीपक लें और भगवान जी हनुमान जी के आगे जला कर आएँ, हनुमान जी को ध्वज चढ़ाएं। तो ये जो आपके जो छोटे-छोटे उपाय हैं ना, इन्हें करने से आपकी सब मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। आपकी मनोकामना पूरी हो जाए तो आप कमेंट्स बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखिएगा। सबसे पहले आपको भगवान के पाँव पर सिंदूर लगाना चाहिए। जब भी आप भगवान को सिंदूर लगाएं, फिर उसके बाद आप उनको वस्त्र अर्पण कर लेंगे। उनके मस्तक पर सिंदूर लगाएं और जब चरणों में लगाएं तो अपने मस्तक पर भी लगाएं। भगवान हनुमान जी को इत्र जरूर लगाएं, भोग लगाएं, जल पिलाएं, भेंट चढ़ाएं, धूप दीप चढ़ाएं, आरती करें, नैवेद्य चढ़ाएं, फिर पाठ भी करें। और अनुष्ठान लेकर पाठ करते हैं, इक्कीस दिन का, ग्यारह दिन का, तो आप उस तरह से भी कर सकते हैं। पीपल के पत्तों पर ना राम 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 लिखकर आप भगवान को उनको माला भी पहना सकते हैं। तो आप मदार के ले लें, पीपल के ले लें, आम के ले लें, वैसे तो पीपल के पत्तों पर ही लिखाया जाता है, आप मदार के भी ले सकते हैं। और ये सभी सामग्री को ना आप बाद में विसर्जित कर सकते हैं। प्रसाद को आप खा लीजिए। जब भी आप हनुमान चालीसा का पाठ करें तो एक कटोरी में जल रख लें, उसमें तुलसी का पत्ता डाल लें और उसको पाठ होने के बाद फिर उसको प्रसाद रूप में पी लें। चमत्कार आप स्वयं देखेंगे और स्वयं आप मेरे को कमेंट्स करेंगे। मीठा पान भगवान को बहुत पसंद है, तो भगवान को मीठे पान में पान का जो बीड़ा होता है ना वो हनुमान जी को चढ़ाएंगे तो आप पान के पत्ते पर खोपरे का बूरा रखेंगे, यानी जो गोला होता है ना कस के उसको, गुलकंद, लौंग, गुलाब की पंखुड़ी, सुमन कतरी, इलायची, ये सब डालकर आप हनुमान जी को चढ़ाएं। मीठी रोटी का भोग, रोट कहते हैं जिसे, तो मीठी रोटी जो होती है आट गेहूं के आटे में गुड़ डाल लें या मीठा डाल लें, घी डाल लें, दूध थोड़ा सा डालकर उसकी रोटी बनाएं या पूरी बनाएं और उसका भगवान जी को, हनुमान जी को रोट चढ़ाएं, उसका चूरमा भी चढ़ा सकते हैं। और केवड़े का इत्र, गुलाब का इत्र या गुलाब की माला हनुमान जी को चढ़ाने से मनोकामना पूरी होती है। ये जो मैं खास उपाय आपको बता रही हूँ ना, ये बहुत ही आपको जो उपाय मैं बता रही हूँ ना, ये उपाय आपके बहुत मनोकामना पूरी करने वाले हैं। धन और यश चाहिए तो आप इस विधि से पूजा जरूर करें। जिस तस्वीर में हनुमान जी राम जी के चरणों में बैठे हैं, ऐसे स्वरूप की ही पूजा करनी चाहिए। आप हनुमान जी की जब पूजा करें, उनको चोला चढ़ाएं, तो इस बात का ध्यान रखें कि आप बिल्कुल शुद्ध और स्वच्छ होने चाहिए। आपको लहसुन प्याज का बिल्कुल ही भोग नहीं लगाना है। हनुमान जी को अगर आप चाहें तो रुद्राक्ष की माला से, लाल मूंगे की माला से या तुलसी की माला से उनके राम नाम की जो जाप है वो कर सकते हैं। जय श्री राम, जय श्री राम बोलते रहें। गुलाब का फूल अति प्रिय है तो गुलाब का फूल चढ़ाएं, तुलसी की माला चढ़ाएं। तुलसी की माला अगर आप नहीं चढ़ाते हैं, जनेऊ चढ़ाते हैं तो तुलसी की माला से जाप करें, नहीं तो आप रुद्राक्ष की माला से भी जाप कर सकते हैं। हनुमान जी को के जो मंगलवार का दिन या शनिवार का दिन होता है तो आप गरीबों की सेवा करें, यानी कि उनको कुछ खाने को बांटें, जैसे बिस्किट के पैकेट, केले, प्रसाद, बूंदी, लड्डू, जो भी आपके पास है आप उनको वस्त्र दे सकते हैं। जो भी आपके पुराने वस्त्र हैं ना, आप वो भी गरीबों को दान करते हैं, गरीबों की सेवा करते हैं तो हनुमान जी प्रसन्न होते हैं। और हनुमान जी को जब आप ये सारा सामान चढ़ाते हैं ना, तो मंदिर में अगर आप चढ़ा कर आ रहे हैं तो किसी पंडित जी के द्वारा चढ़वाएं। अगर आप स्त्री हैं तो, पुरुष हैं तो आप स्वयं चढ़ा सकते हैं। हनुमान जी को गुड़ और चने का भोग अगर आपने पाँच शनिवार या पाँच हनुमान मंगलवार को चढ़ा देते हैं तो आपकी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। एक मीठा पान, और जब आपकी मनोकामना पूरी हो जाए ना तो एक मीठा पान हनुमान जी को अवश्य चढ़ा कर आएँ, अवश्य चढ़ा कर आएँ। ये मैं आपको बार बार बता रही हूँ कि मनोकामना पूरी होने के बाद पान का बीड़ा यानी मीठा पान हनुमान जी को ज़रूर चढ़ाना चाहिए। तो मैं इस तरह से आपको छोटे छोटे उपाय बताए हैं, पूजा बताई है किस तरह से आपको पूजा करनी है। कोई मुहूर्त की ज़रूरत नहीं होती है हनुमान जी की पूजा करने के लिए, क्योंकि आजकल की भाग दौड़ में किसी का ऑफिस सुबह का है, शाम का है, रात की ड्यूटी है, दिन की ड्यूटी है, तो शुभ मुहूर्त में पूजा करना संभव नहीं है। तो आप मन में संशय ना रखें, आप अपने अलग से चौकी लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप घर में पूजा कर रहे हैं तो जो आपका मंदिर है आप उसी में पूजा कर लें। थोड़ा सा गंगा जल हाथ में लेके जहां आप बैठकर पूजा करेंगे, हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, सुंदरकांड, हनुमान बाहुक जो भी पढ़ेंगे, हनुमान कवच, वहाँ थोड़ा सा जल छिड़क कर बंधन बना लें, यानी कि कोई भी आपको डिस्टर्ब ना हो आपकी पूजा पाठ में। आप देखेंगे कि आपकी पूजा सफल होगी। तो इस तरह से आप हनुमान जी की पूजा करें, उनकी आरती करें, छोटा सा हवन करें। अगर आप हवन करते हैं तो सीधा हनुमान जी तक, यानी जो हवन की खुशबू होती है ना, उस उसको ही भगवान, वो भोग होता है भगवान का, भगवान हवन की खुशबू से ही भोग ले लेते हैं। तो इस तरह से आप पूजा करें, फिर बाद में प्रसाद बांट लें, सारा सामान को विसर्जित कर दें। जब आप तुलसा जी और पीपल के वृक्ष पर हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद अपनी मनोकामना कहते हुए उसकी फेरी लगाते हैं तो वो पेड़ सूखने लगता है और आपकी मनोकामना पूरी हो जाती है। तो मैं बहुत सारे ऐसे उपाय आपको बता रही हूँ। ऐसी अच्छी जानकारी के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। सनातन धर्म से जुड़ी हुई पूजा पाठ की मैं विधि वीडियो अपने चैनल पर डालती रहती हूँ। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जय माता दी। टिल then bye bye. जय श्री राम।